हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी का 27 फरवरी को जो गणित का पेपर है, ठीक है, उसमें ये सवाल हंड्रेड परसेंटेज आएगा, ठीक है। आज हम कक्षा दस के गणित के सबसे महत्वपूर्ण वायरल प्रश्नों को देखेंगे, जो बोर्ड 2024 में हंड्रेड परसेंटेज आने वाले सभी सवाल हैं, ठीक है। आज के वीडियो में आप सभी को कड़ी दो, कड़ी तीन और कड़ी पाँच को सिद्ध करना आपको सिखाएंगे कि कैसे अपरिमेय संख्या सिद्ध किया जाता है। इसके साथ में आपका सवाल रहेगा, दर्शाइए कि पाँच कड़ी में दो एक अपरिमेय संख्या है। इस सवाल को आज हल कराने वाले हैं। साथ में आप सभी को पाँच माइनस कड़ी तीन और पाँच प्लस कड़ी तीन एक अपरिमेय संख्या सिद्ध कराना सिखाएंगे। और यही सब सवाल इन्हीं में से आपको 27 फरवरी के बोर्ड के एग्ज़ाम में हंड्रेड परसेंटेज सवाल देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो आप वीडियो को स्किप मत कीजिएगा और इन सभी सवालों को आप ज़रूर तैयार कर लीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। और फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको यदि पसंद आए तो आप वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे जितने भी इम्पोर्टेंट सवाल हैं सभी सवाल आपको कराने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, पहले आपको सिद्ध कर, करना बताते हैं कि कड़ी तीन कैसे आप सिद्ध करेंगे कि ये एक अपरिमेय संख्या है और ये बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज हर साल सवाल आता है, ठीक है। तो इस सवाल को आप जरूर तैयार कर लीजिए। देखिए फ्रेंड्स, इस प्रकार के सवाल को आप जब सिद्ध करेंगे तो कैसे सिद्ध करेंगे, तो पहले आप क्या कीजिएगा कि यहाँ पे मानिएगा कि माना, ठीक है, जैसे बता रहे हैं इसी प्रकार से सवाल को एकदम तैयार कर लीजिए। यहाँ पे मानेंगे पहले आप कि कड़ी तीन क्या है आपका, एक परिमेय संख्या मानेंगे। क्या मानेंगे कि माना कड़ी तीन एक परिमेय संख्या, क्या मानेंगे इसे, परिमेय संख्या, ठीक है, परिमेय संख्या मान लीजिएगा क्या है, ठीक है। अब इसके बाद आप क्या करेंगे कि यहाँ पे कड़ी तीन बराबर क्या करेंगे, कड़ी तीन बराबर ए अपान बी मान लीजिएगा। यानी देखिए ए अपान बी को ही परिमेय संख्या, यानी ए अपान बी को परिमेय संख्या कहते हैं, और लिखेंगे कि जहाँ, ठीक है, जहाँ ए और बी जो है सअभाज्य संख्या है, सअभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या है, ठीक है। और लिख देंगे बी is not zero, इसका मतलब होता है कभी भी हर में जीरो का मान आपका नहीं हो सकता है, ठीक है। अब इसके बाद अगला स्टेप में आप क्या करेंगे, यहाँ कीजिएगा कि दोनों पक्षों को वर्ग कर लीजिएगा, तो लिखिएगा दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, वर्ग करने पर, ठीक। अब दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे तो देखिए ये क्या हो जाएगा, करड़ी तीन का वर्ग करेंगे और यहाँ पे क्या करेंगे, ए अपान बी का वर्ग कर लीजिएगा। जैसे यहाँ पे कड़ी तीन का वर्ग करेंगे तो कड़ी हट जाएगा तो यहाँ तीन हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा A square upon B square, ठीक है। अब देखिए क्या करेंगे कि तिर्यक गुणा कर लीजिए तीन का बी स्क्वायर में, तो यहाँ लिखेंगे तीन बी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर हो जाएगा आपका, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपका क्या हो जाएगा कि ए स्क्वायर जो है, ठीक है, यहाँ पे लिखेंगे, देखिए जैसे बता रहे इसी तरह आप लिखिएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा कि ए स्क्वायर जो होगा, ठीक है, ए स्क्वायर तीन से विभाज्य होगा, ठीक है, तीन से विभाज्य होगा, विभाज्य विभाज्य होगा। जब तीन से विभाज्य देखिए होगा ये, तो इसका मतलब ये क्या हो जाएगा कि ए जो होगा, ए तीन से भी विभाज्य होगा, विभाज्य विभाज्य होगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे इसलिए विभाज्य है ये कि जब यहाँ से कड़ी हट जाता है तो तीन से विभाज्य हो जाता है, ठीक है। अब लिखेंगे पुनः, अब यहाँ पुनः मानेंगे कि पुनः आप मान लीजिएगा ए बराबर कितना मानेंगे, ए बराबर तीन सी मान लीजिएगा। जब ए बराबर तीन सी मानेंगे आप तो यहाँ क्या करेंगे आप कि ये समीकरण नंबर, चलिए इसको एक मान लेते हैं, इसको क्या मान लेंगे, समीकरण नंबर एक, और ए बराबर जब तीन सी माने तो समीकरण एक में रख लीजिएगा। यहाँ लिखेंगे कि समीकरण एक में ए बराबर तीन सी रखने पर, रखने पर, ठीक है। देखिए इसी समीकरण को यहाँ पे लिखिएगा आप, यहाँ पे कितना है आपका, यहाँ पे देख लीजिए कि तीन बी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर है, समीकरण नंबर ये एक है, और इसी में क्या करना है, ए बराबर तीन सी रखना है। तो देखिए तीन बी स्क्वायर बराबर ए की जगह कितना रखेंगे आप, तीन सी रखिएगा। देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए स्क्वायर है तो इस पे स्क्वायर कर लीजिएगा, यहाँ पे होगा तीन बी स्क्वायर बराबर, देखिए तितली के नौ हो जाएगा, सी स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ से देखिए कि बी स्क्वायर बराबर नौ सी स्क्वायर, तीन गुणा पक्षांतर करेंगे बटा में तीन हो जाएगा, तीन से कट जाएगा, तीन के तीन, तितली के नौ, यानी कि बी स्क्वायर बराबर कितना हुआ आपका, तीन सी स्क्वायर आ जाएगा। अब जैसे ही यहाँ पे तीन सी स्क्वायर आएगा तो आप क्या करेंगे, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिए। अब यहाँ पे लिखिएगा जैसे ऊपर लिखे थे, यहाँ पे लिखिएगा आप कि बी स्क्वायर जो है, ये बी स्क्वायर जो है तीन से, तीन से विभाज्य होगा, विभाज्य होगा। तो अतः अतः लिखेंगे आप बी भी जो होगा तीन से विभाज्य होगा, विभाज्य होगा, ठीक है। इस तरह लिख लीजिएगा। अब देखिए आप क्या देख रहे हैं यहाँ पे, देखिए इसको समीकरण नंबर आप दो मान लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए समीकरण एक और दो से, समीकरण एक में भी ये तीन से विभाज्य है और समीकरण दो में बी भी तीन से विभाज्य है। तो यहाँ पे लिखिएगा आप कि समीकरण एक और दो से, ठीक है, यहाँ पे इसके नीचे लिख लीजिएगा कि समीकरण समीकरण एक तथा समीकरण दो से, जब समीकरण एक और दो से देखेंगे तो देखिए क्या लिखेंगे आप, देखिए लिखिएगा आप, ठीक है, कि तीन जो है तीन से तीन ए और बी, ठीक है, का एक गुणनखंड, क्या लिखेंगे, गुणनखंड है, जबकि जबकि हमने प्रारंभ में प्रारंभ में प्रारंभ में माना था कि ए कामा बी जो है स अभाज्य संख्या है, स अभाज्य संख्या है, यानी स अभाज्य संख्या माने थे। देखिए स अभाज्य का मतलब होता है कि उसका कोई एक भी गुणनखंड नहीं होता है, लेकिन यहाँ तीन क्या है, ए और बी का एक गुणनखंड हो गया, तो इसका मतलब क्या होगा, स अभाज्य संख्या है। अतः यहाँ लिखिएगा, अतः हमारी कल परिकल्पना जो माने थे आप ऊपर, हमारी परिकल्पना हमारी परिकल्पना गलत है, इसलिए कि आप सअभाज्य माने थे, जबकि यहाँ पे तीन इसका गुणनखंड आ गया, तो ये हमारी परिकल्पना क्या है, गलत है, जो आपने माना था ये गलत है, ठीक है। देखिए अब क्या लिखेंगे, गलत है, तो करणी तीन क्या होगा, एक। देखिए हमारी परिकल्पना गलत है कि करणी तीन एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है, यानी कि जो ये माने थे आप, ये गलत परिकल्पना माने थे। यहाँ लिखिएगा अतः, लास्ट में क्या लिखना है आपको, अतः लिखिएगा यहाँ पे करणी तीन एक अपरिमेय संख्या होगा, अपरिमेय संख्या होगा। ठीक, तो इस तरह आपको क्या करना था कि कड़ी दो, कड़ी तीन हो, चाहे कड़ी दो हो, चाहे कड़ी पाँच हो, ये एक अपरिमेय संख्या इस प्रकार से सिद्ध करना है। जैसे आपको कड़ी तीन एक अपरिमेय संख्या सिद्ध करके बताए हैं, इसी प्रकार से आपको जो सवाल लगा ये सवाल आप ध्यान से एक बार देख सकते हैं। चलिए पूरे सवाल को दिखा देते हैं जिससे आप इसको उतार के एकदम इसका प्रैक्टिस कर लें। देखिए इस प्रकार से आपको स्टेप बाय स्टेप क्या करना है, पूरा मानना है, ठीक है। इतना मानने के बाद इस प्रकार से एकदम मान लीजिएगा। तो देखिए जो सवाल यहाँ पे आपको बताए हैं, यहाँ पे एक बार सवाल को पूरा देख लीजिए। अब चाहे कड़ी दो कहे, कड़ी तीन कहे, चाहे कड़ी पाँच कहे, अपरिमेय संख्या सिद्ध करने के लिए, तो जैसे आपको कड़ी तीन सिद्ध करके बताए हैं, इसी प्रकार से आप कड़ी दो और कड़ी पाँच को भी सिद्ध कर सकते हैं। बस आपको क्या करना है, तीन के जगह पे जहाँ जहाँ तीन लिखे हैं वहाँ पे आपको क्या लिखना पड़ेगा, सिर्फ दो लिखना पड़ेगा। और कड़ी पाँच यदि आपको अपरिमेय संख्या सिद्ध करने के लिए आता है तो जहाँ जहाँ पे तीन लिखे हैं सिर्फ वहाँ वहाँ सिर्फ आप पाँच कर लेंगे, तो कड़ी पाँच भी आपका एक अपरिमेय संख्या इसी प्रकार से सिद्ध कर लेंगे, ठीक है। तो जैसे बताएं इसी प्रकार से आप सवालों को बस प्रैक्टिस कर लीजिए। चलिए अब आपके सामने दूसरा नंबर का सवाल है कि दर्शाइए कि पाँच कड़ी में दो एक अपरिमेय संख्या है, इसे आप सिद्ध करना आपको बताते हैं कि इसे आप कैसे सिद्ध करेंगे, ठीक है। देखिए अब आपको सिद्ध करके सिद्ध करना सिखाते हैं कि पाँच कड़ी में दो यदि आपके बोर्ड के एग्जाम में आ जाए कि एक अपरिमेय संख्या है, तो इसे आप कैसे सिद्ध करेंगे। यहाँ पे क्या करेंगे, आप मानिएगा जैसे आपको बताएं उसी तरह मान लीजिएगा। माना कि पाँच कड़ी में दो क्या है आपका, एक परिमेय संख्या है। परिमेय संख्या इसे मानेंगे, परिमेय संख्या। सिर्फ लास्ट तक वीडियो देखिएगा, देखते देखते आपको क्या हो जाएगा, ये प्रश्न आपको एकदम याद हो जाएगा, ठीक है। परिमेय संख्या मान लेंगे आप। अब मानने के बाद क्या करेंगे, वही करेंगे आप कि यहाँ पे लिखेंगे पाँच कड़ी में दो क्या हो जाएगा, ए अपान बी इसे मानना है आपको। और यहाँ पे लिखना है जहाँ ए कामा बी सअभाज्य संख्या है, सअभाज्य संख्या है। देखिए सअभाज्य संख्या का मतलब ये होता है कि इसका कोई दूसरा गुणनखंड नहीं होता है। और यहाँ पे लिखेंगे बी इज नॉट जीरो, मतलब बी का मान आपको जीरो नहीं लेना है, ठीक है। इतना मान लिए आप। अब यहाँ पे क्या करेंगे, पाँच को इधर पक्षांतर करेंगे तो यहाँ पे लिखेंगे कड़ी दो बराबर ए अपान पाँच, जब इधर आएगा तो कितना हो जाएगा, ये पाँच भी हो जाएगा। अब वही करना है आपको कि देखिए यहाँ पे लिखिएगा आप कि चूंकि, यहाँ पे चूंकि लिख दीजिएगा, लिखिएगा पाँच जो है पाँच कामा ए और ए और बी, ठीक है, पाँच ए और बी जो तीनों ये ए हुआ बी हुआ पाँच हुआ, क्या है, पूर्णांक मान लेंगे कि पूर्णांक एक है, ठीक है, पूर्णांक है। अब यहाँ पे लिखिएगा इसलिए, देखिए ये इसलिए का चिन्ह होता है, यहाँ पे लिखिए ए अपान पाँच बी जो होगा आपका क्या हो जाएगा, एक परिमेय संख्या, क्या मानेंगे इसे, परिमेय संख्या है, संख्या है, ठीक है। पाँच जो है ए पाँच हुआ, ए हुआ और बी पूर्णांक है, तो ए अपान पाँच बी एक क्या हो जाएगा, एक परिमेय संख्या हो जाएगा। तब तब कड़ी दो भी क्या हो जाएगा आपका, कड़ी दो भी भी एक एक परिमेय परिमेय संख्या परिमेय संख्या होगा, ठीक है। क्यों होगा कि ए पाँच और बी एक परिमेय संख्या है, तो दोनों पक्ष आपका जब बराबर है तो ये परिमेय संख्या है, तो ये भी आपका परिमेय संख्या होना चाहिए, जो कि यहाँ पे लिखे हैं कि परिमेय संख्या होगा। अब देखिए जब ये परिमेय संख्या होगा तो यहाँ पे ध्यान दीजिए आप, यहाँ यहाँ लिखेंगे यहाँ कड़ी दो एक अपरिमेय संख्या है, जो अभी आपको कड़ी दो कड़ी तीन कड़ी पाँच सिद्ध करके बताया ना, तो अपरिमेय संख्या ये है, अपरिमेय अपरिमेय संख्या है, ठीक है। अभी आपको सिद्ध करके बताया है ना कि जैसे कड़ी दो आ गया, कड़ी तीन आ गया, कड़ी पाँच हो जाएगा, अपरिमेय संख्या होगा। तो कड़ी दो एक क्या है, एक अप, अपरिमेय संख्या है, जबकि यहाँ पे ए और बी, ए पाँच और बी एक पूर्णांक है, तो ए अपन पाँच बी जब एक परिमेय संख्या है तो आपका कड़ी दो भी क्या होना चाहिए कि एक परिमेय संख्या होगा होगा। तो यहाँ पे देखिए आपका कड़ी दो भी एक परिमेय संख्या आप यहाँ पे सिद्ध कर रहे हैं, लेकिन यहाँ कड़ी दो क्या होता है, एक अपरिमेय संख्या, ठीक है है। तो देखिए अब क्या लिखेंगे, इस तथ्य का विरोधाभास है, जो ऊपर माने थे ये विरोधाभास हुआ, विरोधाभास, ठीक है, विरोधाभास लिखिएगा या परिकल्पना गलत है, विरोधाभास है, ठीक। अब देखिए जब ये लिख दिया आपके कड़ी दो एक क्या है, अपरिमेय संख्या है, और जो ये तथ्य माना थे एक विरोधाभास है, तो यहाँ लिखेंगे अतः, क्या लिखेंगे, अतः पाँच कड़ी में दो, पाँच कड़ी में दो एक अपरिमेय संख्या होगा, एक अपरिमेय संख्या होगा, ठीक है। तो इस तरह आपको यदि देता है पाँच कड़ी में दो दे दे सवाल में, जैसे आपको सिद्ध करके बताए पाँच कड़ी में दो, या आपको इस प्रकार से दे दे पाँच कड़ी में दो, या पाँच कड़ी में तीन दे दे सवाल में, या दो कड़ी में दो दे दे, ठीक है। अब इस प्रकार से जब भी आपको सवाल इस तरह मिलेगा, ठीक है, तो आपको जैसे ये स्टेप बताए इसी तरह आप सिद्ध कर दीजिएगा, ठीक है। और इसी तरह अपरिमेय संख्या आपको सिद्ध करना रहता है। देखिए अगला सवाल आपका है कि सिद्ध कीजिए कि पाँच माइनस कड़ी तीन एक अपरिमेय संख्या है। ये यदि सवाल आ जाता है तो इसे कैसे सिद्ध करेंगे? तो यहाँ पे क्या कीजिएगा, इसी प्रकार से मानिएगा, जैसे आपको पता है इसी तरह मानना है। माना, ठीक है, कि पाँच माइनस है ना, तो यहाँ पे क्या लिखिएगा, पाँच माइनस कड़ी में तीन एक परिमेय संख्या, इसे मानिएगा पहले परिमेय। अब क्या मानेंगे, इसे परिमेय संख्या मानेंगे। अब जैसे ही इसे परिमेय संख्या मानेंगे आप, तो आप यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, इसे लिखिएगा कि पाँच माइनस कड़ी में तीन बराबर क्या मानेंगे, ए अपान बी मान लीजिएगा। और यहाँ पे लिखिएगा जहाँ जहाँ ए कामा बी क्या है, सअभाज्य संख्या है, सअभाज्य संख्या है। और यहाँ पे दिखाइएगा बी इज नॉट ज़ीरो दिखा दीजिएगा, ठीक है। अब इतना दिखाने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे देखिए कि माइनस में कड़ी तीन है, तो कड़ी तीन को इधर पक्षांतर कर लीजिएगा और ए अपान बी को इधर पक्षांतर कर लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे पाँच है, ए अपान बी को इधर लाएंगे तो माइनस ए अपान बी हो जाएगा, और कड़ी तीन को इधर लाएंगे तो माइनस कड़ी तीन है तो इधर आके प्लस कड़ी में तीन हो जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा, ठीक है, यानी कड़ी तीन हो गया। अब देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, लिखेंगे कि चूंकि पाँच हुआ, ए हुआ और बी पूर्णांक है, क्या है ये पूर्णांक है, ठीक है, पूर्णांक है, इसलिए आपका क्या हो जाएगा पाँच माइनस ए अपान जो बी है ये पूरा, ठीक है, एक परिमेय संख्या होगा, एक परिमेय संख्या होगा, ठीक है। देखिए जब ये पूर्णांक है तो पाँच हुआ, A minus A upon B जो हुआ ये परिमेय संख्या के अंतर्गत आएगा, ठीक है। तब यहाँ पर कड़ी तीन है ना, तो यहाँ पर लिखेंगे तब कड़ी तीन क्या हो जाएगा, कड़ी तीन भी, जब ये देखिए एक पक्ष में ये आपका परिमेय संख्या है तो ये भी आपका परिमेय संख्या होना चाहिए, तब कड़ी तीन भी क्या हो जाएगा आपका, कड़ी तीन भी एक परिमेय संख्या, परिमेय संख्या होगा, ठीक है। जब ये आपका परिमेय संख्या है तो कड़ी तीन भी आपका परिमेय संख्या होना चाहिए। लेकिन अभी आपको सिद्ध करके क्या सिखाया है कि कड़ी तीन हो गया, चाहे कड़ी दो हो गया, चाहे कड़ी पाँच हो गया, ये एक अपरिमेय संख्या के अंतर्गत आता है। तो लिखेंगे यहाँ, यहाँ कड़ी तीन, ठीक है, कड़ी तीन एक अपरिमेय संख्या होता है, तो लिखेंगे कड़ी तीन एक अपरिमेय, अपरिमेय संख्या, संख्या है, ठीक है। इस <clears throat> कड़ी तीन क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। इस तथ्य का जो आप माने हैं, इस तथ्य का विरोधाभास है, क्या है, विरोधाभास है, या जो आप परिकल्पना माने हैं वो गलत है ना, तो विरोधाभास लिखिएगा, परिकल्पना गलत है वो लिखिएगा, भास विरोधाभास है, ठीक है। अब ये विरोधाभास हो गया तो अतः क्या लिखेंगे, जब ये विरोधाभास है तो लिखिएगा नीचे अतः पाँच माइनस कड़ी में तीन एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या, संख्या है, ठीक है। तो इस तरह इस सवाल को आपको सिद्ध करना था। अब देखिए यहाँ पे आपको एक चीज़ बता देते हैं, आपको सवाल में यदि दे दे, ये तो आपका सिद्ध हो गया, ठीक है। आपको यदि सवाल में दे दे कि पाँच प्लस कड़ी में तीन दे दे, या ठीक है, या इसके अलावा आपको सवाल में दे दें कि पाँच प्लस करड़ी में पाँच दे दें, ठीक है, या पाँच प्लस कड़ी में दो दे दें, कुछ भी दे, तो जैसे आपको ये स्टेप बता है इसी तरह आप सिद्ध कर दीजिएगा बोर्ड के एग्जाम में, ठीक है। इसी प्रकार से सिद्ध करना रहता है। तो आपको जितने भी सवाल बता है इन सवालों को एक दो बार प्रैक्टिस कर लीजिए, इसमें से एक सवाल आपको बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज देखने के लिए मिलेगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपको इसी तरह प्रत्येक चैप्टर का प्रत्येक जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप सभी को डेली बाय डेली करा देंगे, जिससे आपको 27 फरवरी तक पूरे मैथ का एकदम अच्छे प्रकार से तैयार हो सकता है आपका, ठीक है। तो आप वीडियो पे, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चलो सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।